नमस्कार, मैं राहुल कोटियाल। हफ्ते भर की छुई बात और फसक का फंचा लिए हम एक बार फिर से हाजिर हैं अपने साप्ताहिक कार्यक्रम के साथ, जिसका नाम है एक्स्ट्रा कवर। इस हफ्ते प्रदेश में जमकर राजनीतिक घपरोल मचा। गैरसैंण के नाम से ही खतड़ी खुजाने वाले हमारे माननीय विधायकगण आखिरकार गैरसैंण जाने को तैयार हुए और तकरीबन 1.5 साल के इंतजार के बाद गैरसैंण में राजनीतिक मौलियार देखने को मिली। हालांकि विधानसभा सत्र नाम का ये कौथिक सिर्फ 3 दिन ही चला, लेकिन गनीमत है कि धौधौक्या की ही सही, आखिरकार हमारे विधायक गैरसैंण में दैणा तो हुए। वैसे हालिया सत्र निपटते निपटते ये भी साफ हो गया कि विधायक बंधु इस बार गैरसैंण के लिए इतने रपरपे क्यों हो रखे थे, क्योंकि उन्हें अपने वेतन भत्ते जो बढ़ाने थे। तो गैरसैंण पहुंचने का एक बड़ा मोटिवेशन इस बार उनके पास था। खबरों के अनुसार हमारे विधायकों ने अब अपने वेतन भत्ते इतने बढ़ा लिए हैं कि उन्हें हर महीने करीब 4 लाख रुपए मिला करेंगे, जबकि इससे पहले उन्हें करीब 2,90,000 रुपए वेतन और भत्तों को मिलाकर मिला करते थे। इसके अलावा माननीयों को कैशलेस स्वास्थ्य सुविधाएं भी मिलेंगी और डॉक्टर साहब ने अगर आदेश कर दिया या रिकमेंड कर दिया तो नेताजी या उनके पूरे परिवार को विदेश जाकर उपचार कराने की व्यवस्था भी की जाएगी। मज़ेदार ये भी है कि जिस दौरान गैरसैंण में हमारे विधायकगण अपने वेतन भत्ते बढ़ा रहे थे और अपने व अपने परिवार वालों के लिए विदेशों में इलाज की व्यवस्था बना रहे थे, लगभग उसी दौरान कर्णप्रयाग में हजारों लोग इसलिए सड़कों पर थे कि पहाड़ के तमाम बांझा पड़ चुके स्वास्थ्य केंद्रों की तरह ही सिमली में भी अस्पताल की बिल्डिंग तो है, लेकिन डॉक्टर और मशीनें गायब हैं। लिहाजा उसे बेहतर करने के लिए ये मांग करते हुए हजारों लोग सड़कों पर थे। लगभग 65 ग्राम पंचायतों के लोग इसमें शामिल थे और वो पिछले काफ़ी समय से आंदोलन कर रहे हैं। सिमली में 200 बेड का एक बेस अस्पताल बनाए जाने की मांग है। इसके लिए लोग सड़कों पर आंदोलन तक मजबूर हो चुके हैं, लेकिन सरकार की प्राथमिकता अपने लिए विदेशों में इलाज का प्रबंध करने की है। अच्छी स्वास्थ्य सुविधाएं सभी को मिलें और ज़रूरत पड़ने पर विदेशों में इलाज का प्रावधान भी हो, इससे किसी को आपत्ति नहीं। लेकिन जिस प्रदेश में आम जनता को ऐसे अस्पताल भी नसीब नहीं होते जहां एक कायदे की एक्सरे मशीन हो, या जहां आज भी गर्भवती महिलाएं अच्छे उपचार के अभाव में दम तोड़ देती हैं, वहां विधायकों को यूं भी हथियाण और वो भी लौफियाण करता देखना एक निर्लज्ज परिदृश्य बनाता है। क्या सत्ता पक्ष और क्या विपक्ष, अपने वेतन भत्तों को बढ़ाने के सवाल पर सारे नेता एक ही पंक्ति में कतारबद्ध नजर आते हैं। कांग्रेस नेता गणेश गोदियाल जरूर इसका एक अपवाद साबित हुए हैं, जिन्होंने खुलकर इस वेतन वृद्धि का विरोध किया है। उन्होंने एक वीडियो के माध्यम से ये बयान दिया है कि जिस प्रदेश में आपदा से पीड़ित लोगों को 5-5 हजार का मुआवजा भी समय पर नहीं मिलता, जहां आज भी हजारों लोग सरकारी संस्थानों में सिर्फ 6-7 हजार रुपए के मासिक वेतन पर सालों से अस्थायी नौकरी करने को मजबूर हैं, वहां विधायकों का इस तरह अपना ही वेतन बढ़ाते जाना कोरी बेशर्मी है। गणेश गोदियाल ने यह भी कहा कि विधायकों के वेतन भत्ते अगर बढ़ाए भी जाने हैं तो इसके लिए कोई नियामक या आयोग होना चाहिए, जैसे तमाम अन्य सरकारी सेवाओं के लिए जुड़े लोगों का होता है।
ऐसा नहीं होना चाहिए कि विधायक खुद से ही तय करें कि उन्हें अब अपना वेतन एक बार फिर बढ़ा लेना चाहिए और सब मिलकर सदन में कोरस में गाते हुए अपना वेतन बढ़ा आएं। गणेश गोदियाल ने विधानसभा अध्यक्ष को पत्र लिखते हुए ये भी कहा कि एक पूर्व विधायक के रूप में उनको जो भत्ते बढ़े हुए मिलने थे वे उन्हें अस्वीकार करते हैं। इस पूरे मामले पर उन्होंने क्या कुछ कहा, इसे आप उन्हीं की जुबानी सुनिए।
मेरा उत्तराखंड की सरकार से ये कहना है कि इतना गैरसैंण जाकर और सिर्फ 3 दिन का सत्र आहूत करके और इस एक उपलब्धि के साथ वापस आना कि माननीय विधायक गणों का, पूर्व विधायक गणों का मानदेय बढ़ाया गया या उनकी आय बढ़ाई गई, मैं समझता हूं कि ये सरकार के लिए भी उचित नहीं है और विपक्ष के लिए भी उचित नहीं है। यहाँ जबकि एक और हमारे बहुत ही अल्प वेतन भोगी भाई आंदोलनरत हैं। अभी मैं 3 दिन पहले एक पेयजल विभाग के जल संस्थान के हमारे जो भाई हैं जो काम करते हैं, दैनिक वेतन भोगी हैं या ठेकेदारों के अंदर वेतन लेते हैं, मुझे बता रहे थे कि 6,000 और 7,000 में नौकरी कर रहे हैं। जिस प्रदेश में 6,000 और 7,000 में परिवार पालने के लिए लोग बाध्य हों, ऐसे में जबकि मैंने जल संस्थान की बात की, उपनल के तमाम मुझे लगता है 25 से 30 हजार ऐसे कर्मचारी हैं जो बहुत ही अल्प वेतन में अपनी सेवाएं दे रहे हैं और 20-20, 15-15, 20-20 साल जिनको नौकरी करते हो गए हैं, मैं समझता हूं कि उनकी पूरी जिंदगी उनकी लग गई है।
Manmohan Bhandari Sauti.
और ऐसे में माननीय विधायकगण और पूर्व विधायकगणों का वेतन बढ़ा देना मैं समझता हूं कि उन्हें चिढ़ाने जैसा है। जहां एक और आपदा में अभी तक जो एक 5,000 की आतुक सहायता लोगों को मिलनी चाहिए थी, अब तक वो तक नहीं मिल पाई है जिस प्रदेश में, उस प्रदेश में इस प्रकार के कृत्य को मैं समझता हूं कि आम लोगों को चिढ़ाने जैसा है। मेरा इस मामले में ये सजेशन है कि ठीक है, पैसा सबकी आवश्यकता है और मैं ये भी मानता हूं कि जो सार्वजनिक जीवन में या जो राजनीतिक जीवन में लोग होते हैं उनके पास तमाम खर्चे होते हैं, ये भी सच है। लेकिन इस बात के लिए लोगों के विश्वास को बनाए रखने के लिए जिस प्रकार से अन्य बातों को अन्य कर्मचारियों की तनख्वाह बढ़ाने के लिए या इसके लिए कोई आयोग होता है, इसी प्रकार का कोई नियामक जैसा आयोग माननीय विधायक गणों की तनख्वाह या उनकी उपलब्धियां बढ़ाने के लिए भी इस प्रकार का कोई आयोग बनना चाहिए। यह संदेश नहीं जाना चाहिए कि खुद की तनख्वाह खुद ने बढ़ा दी और खुद को अधिकार है कि अपनी तनख्वाह बढ़ा सकें, अपनी आय बढ़ा सकें। मैं इसमें सिर्फ राय दे सकता हूं और यह कह सकता हूं कि जिस प्रदेश में इतने 6 और 8 हजार रुपए में लोग नौकरी कर रहे हो, अपना परिवार पाल रहे हो, जिस प्रदेश में आपदा में जिन लोगों का सब कुछ छिन गया उनको बांटने के लिए सरकार के पास पैसा ना हो, ऐसे प्रदेश में पूर्व विधायक के रूप में जो ये जो बढ़ा हुआ, जो मुझे पूर्व विधायक के रूप में जो सबको बढ़ा, मुझे भी बढ़ा होगा, तो मैं माननीय हमारी विधानसभा के अध्यक्ष को एक पत्र लिख रहा हूं जिसमें मैं ये उनसे उम्मीद करूंगा कि मुझे ये बढ़ा हुआ बिल्कुल नहीं चाहिए। ऐसे में जबकि लोग परेशान हो, ऐसे में ये बढ़ा हुआ वेतन या भत्ता या पेंशन जो भी उसको कहें, वो लेने से मेरी अंतरात्मा मुझे कचोटती है। और मैं सरकार से उम्मीद करूंगा कि सरकार या विधानसभा अध्यक्ष जी इस बारे में एक कोई नीतिगत फैसला लें, कोई इस प्रकार का एक कमीशन बने कि जो माननीय विधायक गणों की तनख्वाह का जो बढ़ोतरी होती है उसका वो उसका निर्णय करें। जब ये नहीं होना चाहिए कि साहब खुद ही निर्णय हम लोग कर रहे हैं, ये उचित नहीं है।
लीक से हटकर और एक नज़ीर पेश करने के लिए गोदियाल जी को हमारी ओर से विशेष बधाई। जिस प्रदेश में राजनीति खंडर होती जा रही है और जहां नेतागण छिपाड़ों की रेस लगा रहे हैं, वहां इस तरह की बेबाकी एक उम्मीद जगाती है। वैसे उन्होंने इन दिनों कांग्रेस में भी कई लोगों को अपनी बेबाकी से असहज किया हुआ है, जिसके चलते वो अपनी ही पार्टी के कई नेताओं की आंख में खौड़जन रीटने भी लगे हैं। लेकिन इस पर थोड़ी बाद में चर्चा करेंगे। पहले गैरसैंण में हुए सत्र पर ही कुछ और चर्चा कर लेते हैं कि वहां 3 दिन का जो मेला लगा था उसमें और क्या क्या हुआ।
इस सत्र के दौरान मुन्ना सिंह चौहान भी खूब सुर्खियों में रहे, क्योंकि उन्होंने अपनी ही सरकार को खरी खोटी सुनाते हुए नगर निकायों में आरक्षण संबंधी एक विधेयक को पारित होने से रोक लिया। इस विधेयक का नाम है उत्तराखंड उत्तर प्रदेश नगर निगम अधिनियम 1959 संशोधन विधेयक 2024। दरअसल कोर्ट के आदेशों के बाद देश भर में नगर निगम, नगर पालिका और नगर पंचायतों में ओबीसी आरक्षण को समुदाय के अनुपात अनुसार बढ़ाया जाना है या इसका पुनर्निर्धारण होना है। इसके लिए उत्तराखंड में एक रैपिड सर्वे करवाया गया, जिस पर कई तरह के सवाल उठने लगे हैं। लेकिन प्रदेश सरकार इसी सर्वे की रिपोर्ट के आधार पर ओबीसी आरक्षण का पुनर्निर्धारण करने जा रही थी। इससे जुड़ी सदन की कार्रवाई भी मजेदार थी। प्रचंड बहुमत की जब सरकार हो तो विधेयक पारित करना सिर्फ एक औपचारिकता भर ही रह जाता है, लिहाजा वही इस बार भी हुआ। नगर पालिकाओं से जुड़ा संशोधन विधेयक तो किसी भी चर्चा के बिना ही पारित कर भी दिया गया था। इस दौरान कुछ विधायकों ने चर्चा के बारे में कहा भी, लेकिन विधानसभा अध्यक्ष ने उन्हें बैठा दिया और पक्ष वाले हाँ कहें, विरोध वाले ना कहें, हाँ की संख्या ज्यादा है, विधेयक पारित हुआ जैसा रटंत जाप करते हुए विधेयक ठेल दिया गया। नगर पालिका के बाद बारी आई नगर निगम वाले विधायक की। तब मुन्ना सिंह चौहान खड़े हुए और उन्होंने इस पर चर्चा करने की बात को मजबूती से उठाया। उन्होंने तर्क दिए कि जो जातियां उत्तर प्रदेश में ओबीसी हैं, जरूरी नहीं कि वो उत्तराखंड में भी ओबीसी मानी जाएं और ऐसे जल्दबाजी में आरक्षण देने से प्रदेश भर में अराजक स्थिति पैदा हो जाएगी, इसलिए इस पर रोक लगे, विधेयक को प्रवर समिति को भेजा जाए और इस कथित रैपिड सर्वे की जांच हो कि इसकी फाइंडिंग्स संदेह से परे हैं भी या नहीं। विधायक विनोद चमोली ने भी मजबूती से मुन्ना सिंह चौहान की बातों का समर्थन किया और उत्तराखंड आंदोलन के दौरान की याद दिलाते हुए कहा कि उस दौर में भी आरक्षण का सवाल ही इतना व्यापक हो गया था कि उसके चलते पूरा पहाड़ आंदोलन में कूद पड़ा था। प्रदेश में जिस तेजी से डेमोग्राफी बदल रही है, उसमें आरक्षण पर बिना चर्चा के आगे बढ़ना पूरे प्रदेश के लिए घातक हो सकता है। इसके बाद शहरी विकास मंत्री प्रेमचंद्र अग्रवाल दबाव में आए और उन्होंने प्रवर समिति को भेजने की हामी भरी। लेकिन असल ड्रामा इसके बाद शुरू हुआ, क्योंकि नगर पालिकाओं से जुड़ा संशोधन विधेयक तो अब तक पारित हो चुका था। ऐसे में हमारे तमाम बुद्धिजीवी विधायकों ने अपना अपना दिमाग दौड़ाया कि अब किया जाए तो क्या किया जाए। किसी ने सलाह दी कि विधेयक पारित हो गया तो क्या, हम तुरंत ही इस संशोधन विधेयक में भी एक संशोधन ले आते हैं। तब विधानसभा अध्यक्ष ने उन्हें थमथाया कि अभी 5 मिनट पहले ही तो एक विधेयक पारित हुआ है और 5 मिनट बाद ही उसमें संशोधन नहीं लाया जा सकता। इसमें संशोधन अगर लाना है तो अब अगले सत्र में आएगा। कुछ दिमाग फिर और दौड़ाए गए। इस बार मंत्री जी खुद ही सुझाव लाए कि विधेयक पारित हो गया तो क्या, आगे जो भी करना होगा हम अध्यादेश लाकर कर देंगे। इस पर घपरोल के दौरान सदस्यों में विधिक जानकारी का अभाव भले ही नजर आता रहा, लेकिन मजाल है कि कहीं भी आत्मविश्वास की कोई कमी दिखी हो।
बहरहाल कई विधिक सलाहकारों से सलाह करने के बाद और घपरोल के रायते में बदलने से ठीक पहले तय हुआ कि नगर निगम से जुड़ा विधेयक प्रवर समिति को भेजा जाएगा और रैपिड सर्वे की जांच के बाद जो भी फाइंडिंग्स आएंगी उन्हें नगर निगम, नगर पालिका और नगर पंचायत सभी पर लागू किया जाएगा। इस तरह से प्रवर समिति को एक महीने का समय देते हुए ओबीसी आरक्षण पर रिपोर्ट जमा करने को कहा गया है। आरक्षण पर बात चली है तो अब आरक्षण के उस पहलू पर भी चर्चा कर लेते हैं जो इन दिनों प्रदेश भर के युवाओं के बीच एक बड़ा मुद्दा बना हुआ है। बारामासा को कई युवाओं ने इस बारे में लिखा है कि उत्तराखंड आंदोलनकारियों के आश्रितों को मिलने वाले 10% क्षैतिज आरक्षण का मुद्दा जरूर उठाएं। तो चलिए इस मुद्दे को एकदम शुरुआत से समझते हैं। साल 2002 में जब एनडी तिवारी के नेतृत्व में प्रदेश की पहली चुनी हुई सरकार बनी तो खाओ और खाने दो के मंत्र में विश्वास रखने वाले तिवारी जी एक शुगुफा छोड़ने आए। ये था उत्तराखंड आंदोलनकारियों को चिन्हित करने का, ताकि उन्हें भी स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों की तरह कुछ लाभ दिया जा सके। लेकिन चिन्हीकरण की ये प्रक्रिया शुरुआत से ही विवादों में घिरती रही। सबसे पहले तो यही सवाल उठे कि इसका पैमाना क्या होगा। तर्क दिए गए कि जिन लोगों ने उस दौरान गिरफ्तारी दी या जो लोग चोटिल होकर अस्पतालों में भर्ती हुए उन्हें आंदोलनकारी माना जाएगा। इस तर्क के विरोध में वाजिब सवाल उठे कि सुदूर पहाड़ में जो औरतें अपने दुधमुहे बच्चों को लेकर सड़कों पर उतर आई थी, कई कई दिन आंदोलनों में शामिल रही थी, उनका नाम तो कहीं भी चिन्हित नहीं हो सकता। जबकि दिल्ली या देहरादून में धारा 144 तोड़ने पर अगर कोई गिरफ्तार हुआ तो उसका नाम आंदोलनकारियों की सूची में शामिल कर लिया गया। ये तर्क भी वाजिब ही उठा कि चंद्रशेखर आज़ाद की तरह यदि कोई आंदोलनकारी कभी गिरफ्तार नहीं हुआ तो इसका ये मतलब नहीं कि वो आंदोलनकारी ही ना रहा हो। संभव है कि वो उस दौर की पुलिस को छकाने में सफल रहा हो और आंदोलन में अपनी भूमिका पूरी सक्रियता से निभाता रहा हो। बहरहाल इन तमाम तर्कों के बाद भी चिन्हीकरण की प्रक्रिया पूरी कर ली गई और जिस डीएम को घेर कर बंधक बना लेना ही कभी आंदोलन का हिस्सा हुआ करता था, अब उसी डीएम के आगे आंदोलनकारी का सर्टिफिकेट लेने की लाइन लगने लगी। कई लोगों के लिए ये भी एक नैतिक सवाल रहा कि क्या उत्तराखंड आंदोलन पेंशन लेने के लिए किया गया था, और ऐसे कई लोग हैं जिन्होंने आंदोलनकारी होने के बाद भी कभी पेंशन नहीं ली और न ही किसी अन्य सरकारी सुविधा का लाभ लिया। हालांकि इसका यह भी मतलब नहीं कि जिन लोगों ने उत्तराखंड आंदोलन के लिए अपना सब कुछ गंवा दिया उन्हें या उनके आश्रितों को कोई लाभ न दिया जाए। प्रदेश में आंदोलनकारियों का सम्मान होना ही चाहिए और सरकार को उनके लिए सोचना भी चाहिए, लेकिन उनके चिन्हीकरण की प्रक्रिया में कई झोल शुरुआत से रहे हैं जिसका समाधान कभी नहीं निकल सका। अब जिन लोगों को आरक्षण दिया जा रहा है वे स्वाभाविक ही बाकी प्रदेशवासियों की आंख में खटक रहे हैं। इस पूरे मामले पर वरिष्ठ पत्रकार चारू तिवारी कहते हैं कि ये मुद्दा अब आपस में लड़ाई करवाने जैसा बना दिया गया है, जबकि हकीकत ये है कि राज्य गठन का लाभ न तो आंदोलनकारियों को मिल रहा है और न ही प्रदेश की आम जनता को। सरकारी नौकरियां धीरे धीरे इतनी कम की जा चुकी हैं और उनको बढ़ाने का सवाल कहीं भी मजबूती से नहीं उठ रहा। ऐसे में बची हुई सीमित नौकरियों में आरक्षण का सवाल और भी विकराल नजर आ रहा है और प्रदेश की जनता को आपस में ही लड़वा भी रहा है, जबकि इसके लाभार्थी लगभग नगण्य हैं।
चारुदा पहाड़ के एक आम गांव वाले का उदाहरण देते हुए इस मुद्दे के बारे में कहते हैं कि पहाड़ के एक लड़के की जब शादी हुई तो उसकी माँ ने सारे गांव से कहा कि जब से बहू आई है तब से मेरा लड़का मुझे एक भी रुपए नहीं देता और सारा पैसा अपनी बीवी को देता है। दूसरी तरफ बीवी सारे गांव में ये शिकायत करती फिरी कि ये सारे पैसे अपनी माँ को देता है, मेरे हाथ में एक रुपल्ली भी नहीं रखता। जबकि सच्चाई ये थी कि वो लड़का दिल्ली से उधार लेकर पहाड़ आया था अपनी शादी के लिए और अब उसे वापस दिल्ली जाने के लिए भी उधार ही लेना था। उसने ना तो माँ को पैसा दिया और ना ही अपनी बीवी को, क्योंकि उसके पास पैसा था ही नहीं। ठीक ऐसी ही लड़ाई अब आंदोलनकारियों के आश्रितों और अन्य प्रदेश के युवाओं के बीच छिड़ गई है, जबकि सरकार एक तरफ से निजीकरण को बढ़ावा देते हुए नौकरियों को लगातार खत्म कर रही है। प्रदेश गठन के समय हॉर्टिकल्चर को सबसे बड़ा वरदान समझा जा रहा था और माना जा रहा था कि इसी को बढ़ावा देते हुए पहाड़ के गांव-गांव में लोगों को नौकरियां मिल सकेंगी। लेकिन राज्य गठन के बाद से 90 से ज्यादा सरकारी बगानों को खुर्द-बुर्द करते हुए खाडुन जुगा बना दिया गया है। मूल निवास और भू कानून जैसे मुद्दे आज भी लंबित पड़े हुए हैं और युवाओं को आपस में भिड़ाने के लिए 4 नौकरियों पर उलझा दिया गया है। प्रदेश का असली लाभ आज भी नेताओं की संतति ही उठा रही है, जिन्हें ठेकों से लेकर टेंडर तक सब मिल रहे हैं। अभी हाल ही में टिहरी झील में चलने वाली क्रूज बोट के टेंडर भी निकाले गए और जिन 6 लोगों के टेंडर योग्य पाए गए उनमें से एक तो खुद पर्यटन मंत्री सतपाल महाराज के बेटे हैं और दूसरे टिहरी की जिला पंचायत अध्यक्ष सोना सजवाण के पति रघु सजवाण। इस मामले पर जब खूब विवाद हुआ तो सतपाल महाराज ने बयान दिया कि वो अपने बेटे से आग्रह करेंगे कि वो अपना टेंडर वापस ले लें। लेकिन प्रदेश में ये कोई नई बात नहीं है। यहाँ कभी मंत्री जी के बेटे उपनल के जरिए जेई बन जाते हैं तो कभी मेयर साहब की बेटी अकाउंटेंट। और विधानसभा में बैकडोर तो ऐसा खुला कि सालों साल कई नेता संतति इस कुलने से कुचिया कुचिया कर सरकारी सेवक बना दिए गए। क्या सत्ता पक्ष और क्या विपक्ष, घोर राष्ट्रवादियों से लेकर कांग्रेसियों तक ने अपने बच्चों को नौकरी लगाने में पूरा साम्यवाद अपनाया। जब कभी सवाल उठे तो नौटंकी की कमी नहीं छोड़ी गई। ठीक वैसे ही जैसे इस बार हरीश रावत नौटंकी करते हुए दिखे जब वो मोमबत्ती लेकर गैरसैंण में राजधानी खोजने पहुंचे। मुख्यमंत्री रहते उन्होंने राजधानी के सवाल को कभी नहीं सुलझाया, लेकिन आज वो पहाड़ में राजधानी को लेकर ऐसे परेशान दिखने का स्वांग कर रहे हैं जैसे उनकी सीणी खाणी हर्ची हुई हो। बहरहाल गैरसैंण में हुई सत्र की औपचारिकता से विधायकों को भले ही मजे आ गए हों, लेकिन इस दौरान कुछ विधायक ऐसे भी थे जिन्होंने इस औपचारिकता पर सवाल उठाए। पिथौरागढ़ से विधायक हरीश धामी भी इनमें से एक हैं, जिन्होंने अपनी पार्टी को खूब सुनाया कि आपदा जैसे गंभीर सवाल पर भी उन्हें बोलने का मौका नहीं दिया गया। उन्होंने विपक्ष पर ही सवाल उठाते हुए कहा कि सत्ता पक्ष ने आधे घंटे का समय दिया था, लेकिन विपक्ष ने उन्हें अपने क्षेत्र के गंभीर सवालों पर बोलने का मौका नहीं दिया। सिर्फ 3 दिन में ही सत्र निपटाकर वापस बैठने वाली परंपरा पर गणेश गोदियाल ने भी सवाल उठाए हैं। उन्होंने कहा है कि सत्र कम से कम 15 दिन का होना चाहिए ताकि सभी 70 विधायकों को अपने अपने क्षेत्र की समस्याओं पर बोलने और चर्चा करने का पर्याप्त समय मिले।
वैसे गणेश गोदियाल इस दौरान इतनी फॉर्म में नजर आ रहे हैं कि प्रदर्शन के दौरान वो कांग्रेसी नेताओं पर भी खूब खौबाक बने हुए थे। उन्होंने अपने आसपास ही उपस्थित नेताओं को सुनाते हुए कहा कि कांग्रेस से कई नेता भाजपा में जा चुके हैं, लेकिन कई अभी ऐसे भी हैं जो कांग्रेस में रहते हुए ही भाजपा का काम कर रहे हैं। उन्होंने पार्टी आलाकमान से भी ऐसे लोगों से सतर्क रहने की बात कही। उनकी इस बात से कार्यकर्ताओं में उत्साह भी है और जिसे वो खचोरना चाह रहे थे उसे बुगदारे भी खूब पड़े हैं। इस दौरान एक खबर ये भी निकली कि अफ्रीका वाले कुख्यात गुप्ता बंधु 500 करोड़ में सरकार गिराना चाहते थे। ये खबर आई है विधायक उमेश कुमार के हवाले से। उनकी बात को थोड़ा गंभीरता से इसलिए भी लिया जा रहा है कि सरकार बनाने और गिराने वाले खेल में वो खुद भी एक महारथी रहे हैं। कुजान तब उनकी इस बार वाली बात में कितना दम है, लेकिन छुयालों के पास इस बात पर और चर्चा करने के कई आधार हैं। हॉर्स ट्रेडिंग पहले भी उत्तराखंड में खूब होती रही है और विधायकों का खरीदा जाना यहाँ एक ओपन सीक्रेट ही है। जाने से पहले एक ज़रूरी सूचना आप सबके लिए कि आने वाली 1 सितंबर को गैरसैंण में भू कानून और मूल निवास को लेकर एक महारैली का आयोजन किया जा रहा है। भू कानून मूल निवास संघर्ष समन्वय समिति के बैनर तले ये रैली आयोजित हो रही है। जिस तरह देहरादून में आयोजित हुई भू कानून रैली में प्रदेश के हजारों युवाओं ने प्रतिभाग किया था, वैसा ही समर्थन अगर गैरसैंण की आने वाली रैली को भी मिलता है तो प्रदेश के ज़रूरी सवालों को टालते रहना और जनता को बुथियाना सरकार के लिए आसान नहीं रहेगा। सरकार तो 3 दिन में अपने वेतन भत्ते बढ़ाकर गैरसैंण से लौट आई है, लेकिन अब जनता की बारी है। अब जनता पहाड़ के सवालों को लेकर गैरसैंण पहुंच रही है और प्रदेश की राजनीतिक माहौल में युवाओं का ऐसा दखल उम्मीद जगाता है। तो ये था इस हफ्ते का एक्स्ट्रा कवर। आपको ये कार्यक्रम पसंद आया हो तो इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा और इसके साथ ही बारामासा को मजबूत करने के लिए चैनल की पेड मेंबरशिप या सुपर thanks का बटन दबाकर हमारा समर्थन कीजिएगा। अपने सुझाव, प्रतिक्रिया या एक्स्ट्रा कवर से निकलती कोई भी खबर अगर आप हम तक पहुंचाना चाहते हैं तो इस मेल आईडी पर लिख भेजिए। अगले हफ्ते फिर से होगी मुलाकात, तब तक के लिए सिमनिया पैलाग, नमस्कार।